अगर आपने थिएटर में CHHAVA का टीज़र देखा होगा ना बॉस, तो वो बात ही अलग है। हालांकि मैंने ये ऑलरेडी देखा था, बट यहाँ पे जो अब यूट्यूब पे आया है, यार एक बात कहूँगा यार, MaddockFilms को सैल्यूट है, उसमें कोई शक नहीं है। और जिस तरीके से यार VICKY KAUSHAL भाई छा गए आप, ये बहुत ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट रोल है, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ। संभाजी महाराज जी पे रोल करना और वेल मतलब रियलिस्टिक स्टोरी के साथ, सच्चाई के साथ, सच्चाई हिस्ट्री के साथ रोल, अपने आप में ही एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये। ये इतना बढ़िया रोल मिला। और मैंने VICKY KAUSHAL का जो एक प्रोफाइल देखा है ना लाइफ में, यार अलग-अलग रोल और सब में सक्सेसफुल है यार। वो कभी ज़रा हटके ज़रा बच के जैसी फिल्म भी करते हैं, वो कभी बैड न्यूज़, हालांकि बैड न्यूज़ कोई अच्छा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन नहीं किया है बैड न्यूज़ ने बजट के अनुसार, बट वो वैसे भी फिल्म करते हैं। वो उरी द सर्जिकल स्ट्राइक भी कर, करते हैं, वो सैम बहादुर भी करते हैं, और वो सब में सक्सेसफुल भी होते हैं। ये नहीं कि फिल्में इस टाइप की कर रही उस टाइप की कर ली, कुछ तो है भाई बंदे में, बहुत ही अलग लेवल का बंदा है यार। वो कभी मन मर्जिया वो वैसे बॉक्स ऑफिस पे अच्छी नहीं गई थी, पर वो भी एक डिफ एक अलग ही रोल था, एकदम थोड़ा सा छपरी लुक था वैसे उसमें। तो भाई ओवरऑल ये बंदा सब टाइप के ही रोल्स करता है। अभी अश्वत्थामा नहीं, शायद, आ, आ, शायद शाहिद कपूर को मिल गई वो फिल्म, लेकिन हर एक फिल्म हर एक टाइप का रोल मज़ा आ जाता है देख के यार। He is brilliant and seriously यार बहुत ही चैलेंजिंग रोल है ये, और उसमें कोई शक नहीं है कि मुझे पहले एक पहले डाउट था मुझे आ, कि ये, बट जब मैंने टीज़र उसका देखा था पहले भी, तब मुझे पूरा बिलीव हो गया था। और भाई इतना, इतनी बड़ी फिल्म है, इतना बड़ा टीज़र है, तो री रिव्यू करना भी तो बनता है ना। थिएटर में मज़ा आ गया था, बट यूट्यूब पे भी मज़ा आ गया देख के। आउटस्टैंडिंग।